नमस्कार दोस्तों, कुछ इन्वेस्टर जो पैनी शेयर में इंटरेस्ट रखते हैं उनके लिए आज हम कुछ बेहतरीन पैनी शेयर लेके आए हैं जिनका फंडामेंटल भी काफ़ी अच्छा और प्रमोटर होल्डिंग भी काफ़ी मजबूत है, जिसमें इन्वेस्ट करने के बारे में हम सोच सकते हैं। अभी आपके सामने हम जो दिखा रहे हैं इवेक्सिया लाइफ केयर, यह शेयर आज आठ रुपये बासठ पैसे पर ओपन होता है और नौ रुपये तैंतालीस पैसे पर लॉक हो जाता है। इस शेयर में हम इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। यह शेयर बेहतरीन फंडामेंटल के साथ साथ प्रमोटर होल्डिंग भी अच्छी खासी है। इसमें बावन वीक लो देखें तो चार रुपये तिरानवे पैसा और बावन वीक हाई इकतीस रुपये अस्सी पैसा, और यह अपने बावन वीक हाई से काफ़ी सस्ते भाव पर मिल रहा है। इसमें लगभग तीन से चार दिनों के भीतर काफ़ी अच्छी तेज़ी देखी गई है। कभी दस परसेंट, कभी बारह परसेंट, कभी पंद्रह और बीस परसेंट तक की तेज़ी देखी गई है। फंडामेंटल के ऊपर नज़र डालें तो मार्केट कैप दो सौ छाछठ करोड़ रुपए और बुक वैल्यू दो रुपये साठ पैसे है। Evexia life care share penny share तो है ही, पर इसका प्रमोटर होल्डिंग बहुत ही मजबूत है। देखा जाए तो प्रमोटर के पास तैंतालीस दशमलव जीरो टू परसेंट और रिटेलर के पास तिरपन पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का शेयर है। अगले शेयर की बात करें तो ग्लोबल टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ा हुआ यह शेयर है और मार्च 2020 में इसका भाव, इस शेयर का कीमत छब्बीस रुपये तक चला गया था और इस समय यह नौ रुपये पचास पैसे पर दो पॉइंट सत्तर परसेंट की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है। यह पैनी शेयर में अगर हम प्रमोटर की होल्डिंग देखें तो तिहत्तर दशमलव छत्तीस परसेंट जो कि काफ़ी मजबूत है और रिटेलर छब्बीस दशमलव चौंसठ परसेंट का इस, इस टेक्सटाइल शेयर में हम इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर अपना तीसरे पैनी शेयर के बारे में देखें तो श्रेनिक लिमिटेड, श्रेनिक लिमिटेड दो रुपये अस्सी पैसे आज का हाई रहा और दो रुपये पचास पैसे आज का लो रहा। जुलाई 2020 में अड़तालीस रुपये तक का जाने वाला यह शेयर इस समय दो, दो रुपये अस्सी पैसे यानी छाछठ दशमलव fifty nine percent, six six point five nine percent गिरावट के साथ मिल रहा है। श्रेनिक लिमिटेड, इसका अगर मार्केट कैप देखें तो एक सौ छप्पन करोड़ और बुक वैल्यू एक रुपये पाँच पैसे है। इस शेयर में प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर की इसमें छियालीस दशमलव छत्तीस परसेंट यानी forty six point thirty six percent की होल्डिंग है और रिटेलर की तिरपन दशमलव चौंसठ परसेंट की। दोस्तों, पैनी शेयर में ज़रूरत से ज़्यादा पैसा कभी नहीं लगाना चाहिए। हमने वैसे आपको जितने भी पैनी शेयर बताए इनमें प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी खासी है और ये कम रिस्की भी हैं, पर पैनी शेयर में फिर भी पैसे ज़्यादा नहीं लगाने चाहिए। उतनी ही पैसा लगाओ जितना घाटा आप आसानी से सह सको और आपको तकलीफ़ भी ना हो, क्योंकि ये जितना ज़्यादा मुनाफा देते हैं उतना ही घाटा भी दे सकते हैं। शेयर मार्केट से जुड़ी अपडेट और तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।